दोस्तों, अगर आपने हमारा YouTube channel Sarwara tech अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल का आइकन भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको हमारे आने वाली न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे।
हेलो दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा हम अपने कंप्यूटर या लैपटॉप के अंदर कैसे पेन ड्राइव को ब्लॉक कर सकते हैं, कैसे पेन ड्राइव को हम रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं ताकि कोई भी यूज़र पेन ड्राइव को यूज़ ना कर सके अपने कंप्यूटर के अंदर। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, मैंने एक पेन ड्राइव इंसर्ट किया हुआ है पहले से अपने कंप्यूटर के अंदर। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये मैंने पेन ड्राइव इंसर्ट किया हुआ है। अभी ये ओपन हो रहा है। अगर इसको ब्लॉक करना है तो सबसे पहले हमें अपना सी एम डी ओपन करना पड़ेगा। आप स्टार्ट मेन्यू के अंदर जाएंगे और यहाँ पर सी एम डी टाइप करेंगे। ये सब में सेम प्रोसेस है, चाहे आपके पास विंडोज़ सेवन इंस्टॉल हो या विंडोज़ एट हो या विंडोज़ टेन हो। सी एम डी ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर लिखना है G P edit dot M S C. ये कमांड रन करेंगे आप। यहाँ पे आपको एक ग्रुप पॉलिसी एडिटर ओपन होगा। इसको मैं थोड़ा सा मैक्सिमाइज कर लेता हूँ। इसको ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर दो सेटिंग्स दिखेगी। पहला है कंप्यूटर कॉन्फ़िगरेशन, दूसरा है यूज़र कॉन्फ़िगरेशन। इसमें आपको कंप्यूटर कॉन्फ़िगरेशन को सिलेक्ट करना है ताकि कोई भी यूज़र हमारा इस कंप्यूटर के अंदर पेन ड्राइव को यूज़ ना कर पाए। इसके बाद आपको एडमिनिस्ट्रेटिव टेम्पलेट्स के अंदर जाना है, कंप्यूटर कॉन्फ़िगरेशन के अंदर आप देख सकते हैं यहाँ पर। इसके बाद आपको सिस्टम को एक्सपेंड करना है। सिस्टम को एक्सपेंड करने के बाद आपको यहाँ पर दिखाई देगा रिमूवेबल स्टोरेज एक्सेस, इसको क्लिक करेंगे। इसको क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमारी कुछ सेटिंग्स ओपन हो गई है। यहाँ पे एक ऑप्शन है हमारे पास रिमूवेबल स्टोरेज क्लासेस, इसको हम सिलेक्ट करेंगे। All removable storage classes deny all access, इसको डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं ये पॉलिसी अभी हमारी not configured है। अगर आप इस पॉलिसी के बारे में थोड़ा और डिटेल में जानना चाहते हैं तो आप यहाँ से उसके बारे में रीड भी कर सकते हैं। अगर हमें पेन ड्राइव ब्लॉक करनी है तो इसको हम अनेबल सिलेक्ट करेंगे और अप्लाई करेंगे, फिर ओके। ये काम करने के बाद आपको यहाँ पर दोबारा से सी एम डी ओपन करना है और यहाँ पर हम टाइप करेंगे G P update slash four.
ये आपको एक बार रन करना है। अगर एक बार रन करने से भी आपकी पेन ड्राइव ब्लॉक नहीं होती है तो आप इसको दोबारा से रन कर सकते हैं। मैं इसको एक बार और रन कर देता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पर फर्स्ट टाइम में ये हमारे पास आ गया था कंप्लीटेड सक्सेसफुली। अब हम अपनी पेन ड्राइव को चेक करेंगे, क्या वो रन कर रहा है, क्या हम उसे ओपन कर पा रहे हैं। आप देख सकते हैं ये मेरा पेन ड्राइव है। अगर मैं इसको क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है एक्सेस is denied. इस तरीके से हम अपने कंप्यूटर के अंदर या लैपटॉप के अंदर पेन ड्राइव को ब्लॉक कर सकते हैं। अगर आपको दोबारा से इस कंप्यूटर के अंदर पेन ड्राइव को अनेबल करना है ताकि कोई भी यूज़र हमारे पेन ड्राइव को यूज़ कर सके, तो उसके लिए भी सेम प्रोसेस है। आपको दोबारा से यहाँ पर G P edit dot M S C की कमांड रन करनी पड़ेगी सी एम डी के अंदर। दोबारा से आपका यही पेज ओपन होगा। मैं आपको दोबारा से बता देता हूँ आपको क्या करना पड़ेगा। यहाँ पर आपको यहाँ पर कंप्यूटर कॉन्फ़िगरेशन के अंदर जाना है और उसके बाद एडमिनिस्ट्रेटिव टेम्पलेट इसको एक्सपेंड करना है। इसको एक्सपेंड करने के बाद आपको यहाँ पर सिस्टम दिखाई देगा। सिस्टम को भी आप एक्सपेंड करेंगे। सिस्टम को एक्सपेंड करने के बाद आपको यहाँ पर दिखाई देगा रिमूवेबल स्टोरेज। आप देख सकते हैं यहाँ पर रिमूवेबल स्टोरेज एक्सेस, इसको सिलेक्ट करेंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये पॉलिसी आपने अप्लाई कर रखी है पहले से, अनेबल यहाँ पर लिखा हुआ है। इसको डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद आपको दोबारा से इसे not configured select कर देना है। इसको अप्लाई करेंगे और ओके करेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर पॉपअप भी आ गया है। अब हम दोबारा से देखते हैं हमारा पेन ड्राइव यूज़ कर पा रहे हैं हम। आप देख सकते हैं। अगर आपको ये सब करने के बाद भी, पॉलिसी डिसेबल करने के बाद भी अगर आप अपना पेन ड्राइव ओपन नहीं कर पा रहे हैं तो आपको दोबारा से ये कमांड यहाँ पर रन करनी पड़ेगी, G P update slash four. फिर आप यहाँ पर अपने पेन ड्राइव को एक्सेस कर पाएंगे। आप देख सकते हैं। इस तरीके से आप अपने किसी भी कंप्यूटर के अंदर विदाउट किसी थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर के अपने पेन ड्राइव को डिसेबल कर सकते हैं, ब्लॉक कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.